सो हेलो गाइस, स्वागत है आप सबका एक और न्यू फ्रेश वीडियो में। तो आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं गेमिंग पेन के बारे में। तो बेसिकली आज की वीडियो का जो मेन टॉपिक है, यहाँ पे हम Thumb pain के बारे में डिस्कशन करने वाले हैं। बाकी भी गेमिंग से बहुत सारे पेन्स हो सकते हैं, जैसे कि नेक पेन हो सकता है, बैक पेन हो सकता है और कई तरह के पेन्स यहाँ पे गेमिंग के द्वारा होते हैं। बट आज की वीडियो का मेन टॉपिक रहेगा Thumb pain पे। तो इसके रिलेटेड इस वीडियो में हम बहुत सारी चीज़ों के बारे में डिस्कशन करने वाले हैं। तो इस वीडियो में हम चार टॉपिक के बारे में डिस्कशन करने वाले हैं। पहला टॉपिक होने वाला है कारण, सेकंड नंबर पे है Symptoms, थर्ड नंबर पे है बचने के उपाय और फोर्थ नंबर पे है सॉल्यूशन। तो गेमिंग से Thumb pain होने का सबसे बड़ा रीजन होता है रिपीटेटिव मोशन, यानी कि थंब का बार बार यूज होना। यहाँ पे जब थंब को बार बार आप यूज करते हैं तो यहाँ पे जो थंब की मसल्स होती हैं वो धीरे धीरे टाइट होने लगती है, उन पे बहुत ज़्यादा स्ट्रेस पड़ता है, जिसकी वजह से यहाँ पे गेमिंग से Thumb pain होता है। इसके अलावा भी गेमिंग से Thumb pain होने के और भी रीजंस हो सकते हैं, जैसे कि आपका गलत बैठ करके गेमिंग करना, यानी कभी-कभी ऐसा होता है कि आप किसी पोजीशन पे कंफर्टेबल नहीं होते बट फिर भी आप उस पोजीशन पे गेमिंग करते रहते हैं, जिसकी वजह से भी आपको Thumb pain की शिकायत हो सकती है। अब बात करते हैं हम Thumb पेन्स के Symptoms के बारे में, यानी कि Thumb pain के लक्षण के बारे में कि आप कैसे पहचानेंगे कि आप Thumb pain से यहाँ पे प्रभावित हो चुके हैं या फिर नहीं हो चुके हैं। तो यहाँ पे आपके थंब के अगर आसपास के एरिया में यहाँ पे पेन होता है या आपको डिस्कम्फर्ट प्रतीत होता है, यानी कि किसी मोशन को करने पे थंब को आपको मोशन करने पे यहाँ पे प्रॉब्लम होती है, यहाँ पे उसके आसपास के एरिया में स्वेलिंग होती है, सूजन आ रही है, सुन्नता का महसूस हो रहा है, तो ये सारे कुछ लक्षण होते हैं जिनसे आप पहचान सकते हैं कि यहाँ पे Thumb pain से यहाँ पे आप प्रभावित हो चुके हैं। इसके अलावा आपको नॉर्मली अगर आप चेक करना चाहते हैं तो अगर आप राइट हैंडी हैं तो आपको ऐसा देखना है कि आपका जो लेफ्ट हैंड का थंब है वो जितना मोशन कर पा रहा है, क्या राइट हैंड वाला थंब भी उतना मोशन कर पा रहा है। सीधे शब्दों में कहें तो यहाँ पे आपको दोनों हाथों के थंब की तुलना करना है कि जिस तरह से आपका लेफ्ट हैंड का थंब मोशन कर रहा है, क्या राइट हैंड का थंब भी उतना ही मोशन कर पा रहा है। तो इस तरह से भी आप चेक कर सकते हैं कि यहाँ पे आप Thumb pain से अफेक्टेड हो चुके हैं या फिर नहीं। अब बात करते हैं हम गेमिंग पेन से किस तरह से बच सकते हैं। तो इसका सबसे अच्छा तरीका होता है यहाँ पे गेमिंग के दौरान ब्रेक लेना, यानी कि कंटिन्यूसली गेमिंग ना करना। सेकेंड पॉइंट होने वाला है कंट्रोलर पे ध्यान देना। तो जितने भी यहाँ पे मोबाइल प्लेयर्स होते हैं ये अधिकतर इनमें से टू फिंगर्स प्लेयर्स होते हैं, जिसकी वजह से क्या होता है कि यहाँ पे दोनों ही थंब से आपको पूरी बटन्स को यूज करना पड़ता है, जिसकी वजह से यहाँ पे थंब पे बहुत ज़्यादा स्ट्रेस पड़ता है और ये Thumb pain का रूप ले लेता है। तो यहाँ पे आपको क्या ट्राई करना है कि यहाँ पे जितने भी टू फिंगर्स प्लेयर्स हैं ये लोग थ्री फिंगर या फोर फिंगर पे शिफ्ट हो जाइए। इससे क्या होगा कि जो आपकी बटन्स होगी कंट्रोलर की वो सभी डिवाइड हो जाएंगी और उसकी वजह से किसी एक इंडिविजुअल फिंगर पे बहुत ज़्यादा दबाव नहीं पड़ेगा और इससे भी आप बहुत इजीली Thumb pain से बच सकते हैं। ये एक बहुत अच्छा उपाय होने वाला है। अब बात करते हैं हम Thumb pain के सॉल्यूशन के बारे में कि अगर आप Thumb pain से अफेक्टेड हो चुके हैं तो इससे आप कैसे बच सकते हैं। तो इसका जो सबसे अच्छा उपाय होता है वो स्ट्रेचिंग exercise होती है। यहाँ पे अगर आपको ऐसा लग रहा है कि आपके थंब के आसपास के एरिया में यहाँ पे सूजन आ रही है तो यहाँ पे आप बर्फ से उसकी सिकाई भी कर सकते हैं, या फिर केवल आपको अगर पेन हो रहा है तो आप गर्म पानी से सिकाई कर सकते हैं, इससे आपके थंब के आसपास से के एरिया की जो मसल्स होती हैं उन पर रिलैक्स होगा और इसकी वजह से आपका थंब पेन ठीक हो सकता है। बाकी अगर आपको हाई लेवल पे यहाँ पे थंब पेन हो रहा है तो यहाँ पे आपको Doctor की सलाह लेना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। तो यहाँ पे स्ट्रेचिंग एक्सरसाइज काफ़ी सही होती है। अगर आपको नॉर्मल यहाँ पे थंब पेन हो रहा है तो आप स्ट्रेचिंग एक्सरसाइज कर सकते हैं। तो यहाँ पे आपको यूट्यूब पे बहुत सारी वीडियो मिल जाएंगी जहाँ पे आपको स्ट्रेचिंग एक्सरसाइज देखने को मिल जाएंगी, तो उनको आप फॉलो कर सकते हैं अगर आपको नॉर्मल लेवल पे यहाँ पे थंब पेन हो रहा है तो। तो जितने भी लोग इस वीडियो को देख रहे हो सब लोग अपने फ्रेंड्स के साथ इस वीडियो को जरूर से शेयर कर देना। जो लोग भी गेमिंग करते हैं वो कभी ना कभी थंब पेन से ज़रूर से परेशान हुए होंगे, तो उनके लिए ये वीडियो बहुत ज़्यादा मददगार हो सकती है। तो वीडियो को एक शेयर तो बनता है।
Yeah.